नमस्कार, जय Jagannath। Beautiful garden of Chumki में आप सबका स्वागत है। आज ना कि कोई फ्लावर के बारे में बात करेंगे, ना ही कोई प्लांट्स के बारे में बात करेंगे। आज एक दूसरा चीज़ के बारे में बात करेंगे। अगर आप गार्डनिंग का शौक़ रखते हैं तो फिर फर्टिलाइज़र, फंगिसाइड्स, इंसेक्टिसाइड्स इसके बारे में डिटेल में जानकारी होना बहुत ही ज़रूरी है। कौन सा चीज़ आप किसके लिए यूज कर रहे हैं, कितनी मात्रा में यूज कर रहे हैं, कब यूज कर रहे हैं, ये सब का जानकारी आप लोगों को होना चाहिए। आज का पूरा वीडियो फंगिसाइड्स के बारे में ही है। मैंने कुछ फंगिसाइड्स बिघाट डॉट कॉम से मंगाई थी तो वो सब आ गया है। आज आपके सामने ही मैं उसको अनबॉक्सिंग करूंगी, फिर आपको दिखाऊंगी कि आप कौन सा फंगिसाइड्स कब यूज करेंगे, कैसे यूज करेंगे, ये सब डिटेल में आज आपको मैं बताऊंगी। और सबसे आखिरी में एक बहुत ही ज़रूरी टिप्स आप लोगों के लिए हमेशा रहता है, तो फिर वीडियो के आखिरी तक ज़रूर मेरे साथ जुड़े रहिए। तो पहले जान लेते हैं फंगिसाइड्स हम लोग क्यों यूज करते हैं ना। फंगिसाइड्स क्या करता है, प्लांट में जितने सारे फंगल इन्फेक्शन होता है, कोई भी फंगी का अटैक होता है, फंगी की वजह से कोई डिजीज प्लांट्स में हो जाता है, तो उससे बचाने के लिए हम लोग फंगिसाइड्स का यूज करते हैं। फंगिसाइड्स तीन तरह के होते हैं, कॉन्टैक्ट फंगिसाइड, सिस्टमेटिक फंगिसाइड्स और ट्रांसलामिनर फंगिसाइड्स। कॉन्टैक्ट फंगिसाइड क्या होता है ना, कॉन्टैक्ट फंगिसाइड पौधे में हम लोग जब स्प्रे करेंगे तो वो पौधे के पत्तियों में, तने में, जहाँ पे भी वो स्प्रे गिरेगा उसके ऊपर ही जमा होके रहेगा, वो पौधे के टिश्यू के अंदर प्रवेश नहीं करेगा। तो फिर वही ऊपर ही जो फंगाई होंगे उससे वो अपने जो प्लांट्स है उसको बचाएगा। दूसरी तरफ ये जो ट्रांसलामिनर फंगिसाइड्स है, ये अगर आप स्प्रे करेंगे, अगर आपने पत्ती के ऊपर उसको स्प्रे किया है तो नीचे जहाँ पे आपने स्प्रे नहीं किया है उस तरफ भी वो अपने आप रीडिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा और पौधे को फंगी से बचाएगा। और तीसरा टाइप का है सिस्टमेटिक फंगिसाइड्स, जो कि हम प्लांट के ऊपर उसको स्प्रे करेंगे तो वो उसके टिश्यू के अंदर चला जाएगा और प्लांट का जो जाइलम वेसल होता है वो इसको पूरा प्लांट में रीडिस्ट्रीब्यूट कर देता है, यानी कि पूरा प्लांट रूट से लेकर लीफ तक वो पूरा डिस्ट्रीब्यूट हो जाता है। ये प्लांट को अंदर से स्ट्रांग बनाता है और अंदर से वो सारा जो फंगी इन्फेक्शन है उससे लड़ता है और अपने आप को जितना सारा फंगाई इन्फेक्शन है उनसे वो अपने आप को प्रोटेक्ट करता है। तो फिर चलिए मैं जो बीघाट डॉट कॉम से जितना सारा मंगाई हूँ फंगिसाइड्स उसको पहले अनबॉक्सिंग कर लेते हैं। मैंने बीघाट से ये सब मंगाया था क्योंकि तब ऑफर चल रहा था, थर्टी से फोर्टी परसेंट तक डिस्काउंट चल रहा था और ये सब शिपिंग फ्री है, शिपिंग चार्जेस मुझे कुछ भी नहीं देना पड़ा।
पहला जो चीज़ मैंने मंगाया है वो है इंडोफिल का एम फोर्टी फाइव। ये एम फोर्टी फाइव फंगिसाइड से हाफ के जी है ये। फिर ये दूसरा पैकेट भी आया है, थोड़ा खोलने में मुझे कसरत करनी पड़ी, बहुत ही अच्छे से पैकिंग करके वो लोग भेजते हैं।
बहुत ही मुश्किलों के बाद देखिए ये खुल ही गया एटलीस्ट। तो फिर मैं दिखाती हूँ उसके अंदर क्या क्या है। तो जो पहला चीज़ है ये है मेरा धनुका कंपनी का धनुस्टिन फंगिसाइड। देखिए ये ये भी हाफ के जी का है। नेक्स्ट आ गया ये मेरा स्पेक्ट्रम जो कि एक फंगिसाइड है। फिर आ गया ये बायोविटा का सी वीड। फिर आ गया ये धनुका कंपनी का गोबिडा सुपर जो कि एक सिस्टम फंगिसाइड है। और सबसे आखिरी में ब्लाइटॉक्स टाटा का ये है, ये एक कॉन्टैक्ट फंगिसाइड है। तो सब कुछ मैंने ये देखिए सब कुछ निकाल दिया है। चलिए अब एक एक के बारे में अच्छे से डिटेल से हम लोग जान लेते हैं। तो सबसे पहले बात करेंगे धनुष्टिन के बारे में। ये धनुका कंपनी का है और ये एक सिस्टम फंगिसाइड्स है। इसमें कार्बनडाजिम 50% है और ये डब्ल्यू पी फॉर्म में है, यानी कि वेटेबल पाउडर, जिसको हम स्प्रे करने से पहले पानी में उसको मिक्स करके फिर अपने पौधे में हम लोग स्प्रे करते हैं।
मैं हमेशा बोलती हूँ फंगिसाइड्स में आप भविस्टिन का यूज करें। भविस्टिन में कार्बनडाजिम 15% होता है, लेकिन इधर कार्बनडाजिम 50% है, तो इसीलिए ये अच्छा एक विकल्प है। भविस्टिन के जगह पे आप ये यूज कर सकते हैं। और ये भविस्टिन से सस्ता भी होता है। मेरा ये 500 ग्राम का एम आर पी कॉस्ट है 455 रुपीज़, लेकिन मुझे ये पड़ा है रुपीज़ 372।
इसको आप कैसे और कितनी मात्रा में यूज करेंगे ना, इसको आप 2 ग्राम पर लीटर के हिसाब से अपने सारे प्लांट्स के रूट जोन में दे सकते हैं और उसको आप स्प्रे भी कर सकते हैं। ये एक बहुत ही अच्छा चीज़ है। फ्लावरिंग के टाइम पे आपके जितने सारे फ्लावरिंग प्लांट्स हैं, जैसे कि गेंदा, गुलदावदी, उसमें जब फ्लावर आता है तब भी आप उसको यूज कर सकते हैं, कोई भी फ्लावर ड्रॉप नहीं होगा। फिर भी एक बात मैं बोल देती हूँ कि फ्लावरिंग जब स्टार्ट होता है तब आप कोई भी पाउडर फॉर्म में जो फंगिसाइड्स होता है वो यूज मत करें, हमेशा लिक्विड फॉर्म में जो फंगिसाइड्स है उसको यूज करें। नेक्स्ट आ गया हमारा ये इंडोफिल का एम फोर्टी फाइव, जो कि एक कॉन्टैक्ट फंगिसाइड है।
इसमें मैंकोजेब 75% है और ये डब्ल्यू पी फॉर्म में है, यानी कि वेटेबल पाउडर है। ये वाटर में आसानी से ये घुल जाता है। यूज करने से पहले आपको सिर्फ उसको पानी में मिला के फिर उसको यूज करना है। ये बहुत ही सस्ता रहता है। साथ में मैंकोजेब 68% होता है और कार्बनडाजिम 12% होता है, लेकिन इसमें मैंकोजेब 75% होता है। अगर आप इसमें धनुष्टिन मिला लेंगे तो फिर धनुष्टिन में कार्बनडाजिम 50% होता है। ये एम फोर्टी फाइव और धनुष्टिन दोनों को अगर हम लोग मिला के यूज करेंगे तो फिर उसका इफेक्टिवनेस बहुत ही बढ़ जाता है। एम फोर्टी फाइव होता है कॉन्टैक्ट फंगिसाइड और धनुष्टिन होता है सिस्टम फंगी सिस्टमेटिक फंगिसाइड। तो फिर दोनों अगर मिला के हम लोग यूज करेंगे तो प्लांट को एक साथ दोनों तरह का फंगिसाइड्स मिल जाता है, जो कि प्लांट के लिए बहुत ही अच्छा है।
ଟିକେ ଇଏ କର ସେଠି ଲାଇଟ୍ଟା ରିଫ୍ଲେକ୍ଟ ହେଉଛି ଏ ଯେଉଁ ଧନୁଷ୍ଟି ବାହାର
और उसका जो हम लोग मिला के यूज करेंगे उसको 1 ग्राम पर लीटर के हिसाब से यूज करेंगे।
ଆର ପଟେ
ये बहुत ही सस्ता है। इसका कॉस्ट एम फोर्टी फाइव का कॉस्ट है रुपीज़ थ्री हंड्रेड ट्वेंटी फाइव, लेकिन मुझे ये आया है टू हंड्रेड थर्टी सेवन रुपीज़ में और ये हाफ के जी का है।
अभी बात करेंगे गोडिवा सुपर के बारे में। ये भी धनुका कंपनी का ही है। ये एक सिस्टम फंगिसाइड है। ये आता है एससी फॉर्म में, यानी कि सस्पेंशन कंसंट्रेट फॉर्म में। ये इसका मतलब है ये बहुत ही गाढ़ा लिक्विड होता है जो कि हमको पानी में मिला के उसको यूज करना है। इसमें एजोक्सिस्ट्रोबिन एटीन पॉइंट टू परसेंट है और डाइफेनकोनाजोल है इलेवन पॉइंट फोर परसेंट। क्योंकि ये एससी फॉर्म में होता है तो पानी में तुरंत ही मिक्स हो जाता है। इसको आप वन मिलीलीटर पर लीटर के हिसाब से यूज कर सकते हैं। अभी मैंने बोला आप लोगों को कि जब फ्लावरिंग आता है तो फिर आप पाउडर फॉर्म में जो सारे फंगिसाइड्स होते हैं उसको यूज मत कीजिए, लेकिन ये जो लिक्विड फॉर्म में जितने सारे फंगिसाइड्स हैं इसको आप ज़रूर यूज कर सकते हैं। ये बहुत ही अच्छे होते हैं और इसमें बिल्कुल भी फ्लावर ड्रॉप नहीं होता है। अमिस्टर टॉप भी एक बहुत ही अच्छा फंगिसाइड्स है, लेकिन वो बहुत कॉस्टली होता है। वो हंड्रेड एम एल का आपको सिक्स हंड्रेड रुपीज़ पड़ जाता है, जबकि ये जो धनुष्का कंपनी का गोडिवा सुपर है ये टू हंड्रेड एम एल का कॉस्ट था वन थाउजेंड फिफ्टी वन रुपीज़, लेकिन मुझे ये आया है ओनली सेवन हंड्रेड फिफ्टी एट रुपीज़, जो कि टू हंड्रेड एम एल का है।
ये एक बहुत ही अच्छा फंगिसाइड है। इसको आप किसी भी समय पे अपने प्लांट पे यूज कर सकते हैं। ये थोड़ा कॉस्टली आता है, इसीलिए रूट जोन में मत दीजिए, हमेशा स्प्रे ही कीजिए। नेक्स्ट बात करते हैं स्पेक्ट्रम फंगिसाइड्स के बारे में। ये एक ब्रॉड स्पेक्ट्रम फंगिसाइड है।
इसमें ओजोक्सिस्ट्रोबिन इलेवन परसेंट है और टेबुकोनाजोल एटीन पॉइंट थ्री परसेंट है। ये ब्रॉड स्पेक्ट्रम फंगिसाइड से ये ब्रॉड स्पेक्ट्रम फंगिसाइड्स क्या होता है, इसमें कॉन्टैक्ट, सिस्टमेटिक और ट्रांसलामिनार तीनों का इफेक्ट होता है, इसीलिए ये तीन तरह से पौधों में काम करता है। इसको आप वन एम एल पर लीटर के हिसाब से अपने पौधे में यूज कर सकते हैं। इसका कॉस्ट ये टू फिफ्टी एम एल का है और इसका कॉस्ट है रुपीज़ नाइन हंड्रेड फिफ्टी एट, लेकिन मुझे ये सिर्फ फाइव हंड्रेड ट्वेंटी रुपीज़ में मिला है। ये भी एससी फॉर्म में है, यानी कि सस्पेंशन कॉन्सेंट्रेट फॉर्म में है, जो कि गाढ़ा लिक्विड होता है जिसको हम पानी में मिला के यूज कर सकते हैं। ये पानी में आसानी से मिक्स हो जाता है। नेक्स्ट हमारा ये आ गया बायोविटा का सी वीड। ये एक प्लांट ग्रोथ प्रमोटर है। प्लांट ग्रोथ प्रमोटर क्या करता है ना, प्लांट में नए नए पत्ते लाता है, पत्ते में हरापन बढ़ाता है, प्लांट को बुशी बनाता है। तो ये बोल सकते हैं कि ओवरऑल ग्रोथ इसके वजह से होता है। ये ओवरऑल ग्रोथ पौधे को प्रदान करती है और फूल भी आपके बड़े-बड़े साइज के होंगे। ये सी वीड बेस्ड फर्टिलाइजर है जो कि प्योरली हंड्रेड परसेंट ऑर्गेनिक है, बहुत ही अच्छा चीज़ है। कंपनी बोलता है थ्री मिलीलीटर पर लीटर के हिसाब से यूज करने के लिए, लेकिन आप टू एम एल पर लीटर के हिसाब से इसको यूज करें। उसको स्प्रे करना है आपके पौधे में, मॉर्निंग टाइम में इसको स्प्रे करें। इसको आप अपने रोजेस, हिबिस्कस ये सब प्लांट्स में फिफ्टीन डेज में एक बार स्प्रे कीजिए, लेकिन बाकी सब प्लांट्स में आप बीस पच्चीस या फिर महीने में एक बार उसके उसको स्प्रे कर सकते हैं।
इसके यूज करने के बाद आपको कोई भी दूसरा फर्टिलाइज़र का कोई भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। और थोड़ा सा अगर आप इसके साथ एन पी के ऐड कर देंगे तो फिर क्या कहने, वो तो सोने पे सुहागा है। ये, ये इतना अच्छा फर्टिलाइज़र बन जाएगा कि कोई दूसरा फर्टिलाइज़र आप इस आपके प्लांट के लिए ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी। इसका कॉस्ट है टू हंड्रेड सेवेंटी रुपीज़। ये टू फिफ्टी एम एल का है, लेकिन मुझे ये आया है वन हंड्रेड सेवेंटी एट रुपीज़ में। बहुत ही अच्छे रेट में मुझे ये सब मिल गया है। और सबसे आखिरी में बात करते हैं टाटा का ब्लाइटॉक्स। ये एक कॉन्टैक्ट फंगिसाइड्स है। इसमें ब्लू कॉपर यानी कि कॉपर ऑक्सीक्लोराइड की मात्रा फिफ्टी परसेंट है। इसका M R P rupees six hundred seventy six है। ये फिफ्टी ग्राम का है, लेकिन मुझे ये पड़ा है रुपीज़ फोर हंड्रेड सेवेंटी। ये बहुत ही पुराना और बहुत ही अच्छा इफेक्टिव फंगिसाइड्स है, लेकिन फ्लावरिंग के स्टेज पे आप वेजिटेटिव प्लांट हो या फिर फ्लावरिंग प्लांट हो, कोई भी प्लांट में फ्लावरिंग के टाइम पे आप इसको यूज मत करिए। बाकी टाइम पे आप इसको यूज कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। इसको टू ग्राम पर लीटर के हिसाब से आपके पौधे के रूट जोन में दे सकते हैं और इसको स्प्रे भी कर सकते हैं।
इंसेक्टिसाइड्स और फंगिसाइड्स का कॉम्बिनेशन आप कैसे तैयार करेंगे और कैसे आप उसको अपने पौधे के लिए यूज करेंगे, उसका एक पूरा डिटेल वीडियो मैं आगे अपने चैनल में ज़रूर अपलोड करूंगी, आप लोगों के साथ शेयर करूंगी।
आखिरी में एक बहुत ही ज़रूरी टिप्स आप लोगों के लिए, अगर आपने गेंदे का फूल लगाया है तो फिर फ्लावरिंग के टाइम पे आप उसमें कोई भी पाउडर फंगिसाइड्स का यूज ना करें। अगर आप यूज करेंगे तो पक्का आपके फ्लावर्स ड्रॉप होंगे। आप जब तक बर्ड्स नहीं आते हैं तब तक मैंकोजेब या फिर ब्लू कॉपर का यूज कर सकते हैं, लेकिन एक बार उसमें बर्ड्स आ जाएगा तो फिर पाउडर फॉर्म के फंगिसाइड्स बिल्कुल भी यूज ना करें। यूज करेंगे तो हंड्रेड परसेंट आपके गेंदे का गेंदे सब जितने हैं सब ख़त्म, यानी कि फूल आपके बर्बाद हो जाएंगे।
आज का ब्लॉग यहीं पे रखते हैं। आज मैंने जितने सारे फंगिसाइड्स मंगाई थी मैंने सबके बारे में आप लोगों को बता दिया है। आशा करती हूँ आज का इन्फॉर्मेशन आप लोगों को अच्छा लगा है। अगर अच्छा लगा है तो ज़रूर लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और अगर आप मेरे चैनल में नए हैं तो फिर ज़रूर मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। राइट साइड में जो बेल का आइकॉन है उसको भी आप क्लिक कर दीजिए ताकि जब भी कोई मैं वीडियो डालूँ उसका नोटिफिकेशन आप लोगों को मिल जाए। ठीक है, आज का ब्लॉग यहीं पे रखते हैं। मिलते हैं एक नए ब्लॉग में एक नए पौधे के साथ और कुछ नए नए इन्फॉर्मेशन के साथ। और सबसे आखिरी में मैं अपना गार्डन जो है उसका थोड़ा लेटेस्ट व्यू आप लोगों के साथ शेयर कर लेती हूँ।
फिर से मिलते हैं एक नए ब्लॉग में और एक नए प्लांट के साथ, कुछ नए नए इन्फॉर्मेशन के साथ। तब तक खुश रहिए, स्वस्थ रहिए, गार्डनिंग करते रहिए और मेरे साथ ज़रूर जुड़े रहिए। Bye bye, thank you for watching.